हेलो रिदम,
नमस्ते सर.
नमस्ते। सबसे पहले तो आपको पंजाब नेशनल बैंक में agriculture फील्ड ऑफिसर बनने की बहुत बहुत बधाई।
Thank you so much sir.
आ, कैसा फील कर रहे हैं ऑफिसर बनने के बाद?
सर अभी तो मुझे कल परसों तक तो ऐसे लग रहा था कि जैसे सपना सा होता है, क्योंकि एकदम से बिलीव नहीं ना होता, तो फिर हाँ, लेकिन काफी अच्छा लग रहा है।
बिल्कुल बढ़िया। और परिवार भी बहुत अच्छा फील कर रहा होगा, दोस्त भी अच्छा फील कर रहे होंगे, रिश्तेदार भी अच्छा फील कर रहे होंगे।
सभी बहुत खुश हैं, सभी तो घर पे ही आ गए थे जब रिजल्ट का पता चला, रिलेटिव्स।
बिल्कुल जाहिर सी बात है, जो शुभ चिंतक होते हैं वो तो खुशी में सेलिब्रेट करेंगे ही।
जी सर। जी सर।
हाँ चलिए रिदम, सबसे पहले आप अपना इंट्रोडक्शन दें और फैमिली बैकग्राउंड के बारे में भी थोड़ा सा ब्रीफली बताइए।
ओके सर, सो मेरा नाम रिदम जोशी है, मैं बटाला डिस्ट्रिक्ट गुरदासपुर पंजाब से बिलोंग करता हूँ और मैंने अपनी ग्रेजुएशन रिसेंटली कंप्लीट की है खालसा कॉलेज अमृतसर से। और मेरे पेरेंट्स, मेरे फादर प्राइवेट जॉब करते हैं एक शॉप पे और मेरे मदर हाउसवाइफ है। और ये मैंने अपना First Attempt में क्लियर किया है agriculture फील्ड ऑफिसर का एग्जाम।
मतलब आपका ये First Attempt था।
जी सर। और जो मैंने प्रेपरेशन थी
आ, आपका जो ग्रेजुएशन है वो कौन से ईयर में कंप्लीट हुआ है?
2023 में।
अच्छा, 2023 में हुआ है और 2024 में आप ऑफिसर बन गए।
जी सर।
चलो ये तो बहुत अच्छा है, जो भी फ्रेशर स्टूडेंट है उनके लिए भी बहुत अच्छा मोटिवेशन है।
राइट।
और एक अच्छे स्कोर के साथ आप ऑफिसर बने हैं तो जाहिर सी बात है कि जो भी अपने स्टूडेंट्स देख रहे हैं उनको कुछ ना कुछ अपने जो आज डिस्कशन कर रहे हैं उसका बेनिफिट होगा ही होगा।
जी
चलिए कुछ बातें आपसे ललित सर जानना चाहते हैं तो वो आपसे डिस्कस करेंगे।
जी sir.
First of all congratulation Rhythm Joshi.
Thank you so much sir, thank you so मच.
आ, तो रिदम, मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आपने जैसे प्री की एग्जामिनेशन की तैयारी कैसे की, मेंस की तैयारी कैसे की? पहले तो आप इंडिविजुअली बताइए और फिर थोड़ा सा दोनों को एक साथ आपने कैसे मैनेज किया।
जी सर, प्री की जो तैयारी थी वो मैंने लास्ट के थ्री मंथ्स की थी, मतलब प्री से तीन मंथ पहले स्टार्ट की थी, उससे पहले मैं मेंस कर रहा था।
ओके।
और अगर सेपरेटली बताऊं क्वांट रीजनिंग इंग्लिश के लिए, क्वांट के लिए मैंने अरिथमेटिक छोड़ा था, मैंने स्पीड मैथ्स और डीआई की थी। डीआई के लिए मैंने परसेंटेज और रेशो के बेसिक टॉपिक्स किए थे कि डीआई में कोई प्रॉब्लम ना आए। और रीजनिंग की बात करें तो मैंने क्रिटिकल रीजनिंग छोड़ी थी, जैसे स्टेटमेंट अजम्पशन या मशीन इनपुट आउटपुट वाले क्वेश्चन, बाकी सारे अच्छे से डिटेल में किए थे।
हम्म हम्म
जैसे सिलोग्स हैं उनको भी बहुत अच्छे से किया कि अगर कोई उनमें से क्वेश्चन आ जाए तो वो गलत ना हो या वो छूटे ना।
हम्म
कोडिंग डिकोडिंग वो अच्छे से की, कुछ ये जो चैप्टर बताए इनको छोड़ के, जैसे लॉजिकल, लॉजिकल रीजनिंग और मशीन इनपुट आउटपुट।
Okay.
और इंग्लिश की बात करें तो उसके लिए स्टार्टिंग मैंने जो एडिटोरियल पढ़ाते हैं कुछ टीचर्स यूट्यूब पे, उनका मैं देखता था, वो इंग्लिश में पढ़ के हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं।
Okay.
तो स्टार्टिंग तो 15-20 दिन वैसे किया, फिर मैं खुद न्यूज़पेपर पर आया, आया कि मुझे खुद समझ आता है इंग्लिश को रीड करके। हूँ तो मैं इंग्लिश मीडियम से, पर मुझे लगता नहीं कि इतना कुछ ज़्यादा डिफरेंस होता है, क्योंकि हम ज़्यादा इंग्लिश भी नहीं बोलते, बोलते हैं, हिंदी पंजाबी में ही लोकल बात करते हैं, तो हमें भी उतनी इंग्लिश के लिए प्रेपरेशन करनी पड़ी थी। तो इसके, अ, इंग्लिश के लिए एक तो मैं न्यूज़पेपर रीड करता था, उससे मेरी रीडिंग स्किल बन गई थोड़ी। तो फिर मैं डायरेक्ट मॉक पे आया और मैं ना कोशिश करता था कि 35 से ऊपर ही अटेम्प्ट करूँ, उससे मेरे मार्क्स भी अच्छे आ जाते थे, 9 प्लस ही रहते थे हर मॉक में।
ओके.
और ग्रामर की बात करूँ, ग्रामर मैंने तो नहीं की थी, पर जिसने करना चाहे तो वो बेसिक रूल्स अपने क्लियर कर सकता है पहले एक बार। और क्यों, मैं, मैंने इसलिए नहीं की क्योंकि मुझे लगा कि जो मैंने रीडिंग कर ली है ना, उसी बेस पे मेरे, अ, ग्रामर के क्वेश्चन भी ठीक हो ही जा रहे थे, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग बेसिस पे।
Okay. अंडरस्टैंडिंग बेसिस.
और कुछ मेरे दोस्त हैं वो कहते हैं कि मैं सिर्फ आरसी करूँगा इंग्लिश में पेपर में, ग्रामर का पोर्शन छोड़ दूँगा। पर मैं ये भी कहना चाहूँगा कि ग्रामर का पोर्शन भी देखना चाहिए, करना चाहिए, क्योंकि वो इतना हार्ड नहीं होता। इजी, इजी लेवल के क्वेश्चन होते हैं, उनमें भी कुछ वो हम कैच करके अच्छे मार्क्स ला सकते हैं और भी इंग्लिश में लीड ले सकते हैं।
ओके. और मेंस को साथ में कैसे मैनेज किया?
मेंस तो सर मैं थर्ड ईयर में स्टार्ट कर दिया था, जब मैं बीएससी थर्ड ईयर में था तो थोड़ा-थोड़ा तब स्टार्ट किया था, क्योंकि मैंने कोचिंग परचेज नहीं की थी कोई, तो स्टार्टिंग में पता था नहीं क्या सेल्फ, सेल्फ प्रेपरेशन थी, तो पता था नहीं।
सेल्फ से ही तैयारी स्टार्ट।
तो फिर मैंने स्टार्टिंग में अरुण कत्यानु नेमरा सुंदा से स्टार्ट किया। जो टॉपिक मुझे नहीं समझ आता था वो मैं यूट्यूब पे सर्च करता था, और फिर भानी राम सर जी की वीडियोस दिखी, तो फिर पता चला उन्होंने हर टॉपिक के रिलेटेड कंसेप्ट क्लैरिटी की है। तो फिर मैं एक एक टॉपिक सर्च करता गया, जो उन्होंने पढ़ाया था वो नोट्स बनाता था, मैं लिख लिख के पढ़ता था, उससे रिलेटेड नोट्स बनाता गया, और इसी हिसाब से मेरी मेंस की तैयारी हुई।
हम्म, हम्म,
इसके अलावा मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी अच्छे से देखे और उनके रिलेटेड टॉपिक्स भी सर्च किए थे प्रॉपर, और टीएनयू की वेबसाइट का भी सहारा लिया। ये चीजें मेन थी।
ओके।
इसके अलावा अगर
और रिदम, जैसे कई स्टूडेंट्स की ये प्रॉब्लम रहती है कि सर प्री और मेंस को दोनों इक्वली टाइम नहीं दे पाते या मैनेज एक साथ नहीं कर पाते, तो उनके लिए आपका क्या सजेशन रहेगा?
आ, मेरे केस में तो बताऊँ कि पहले मैंने मेंस को काफी स्ट्रोंग कर लिया था कि मैं, अ, जो प्री और मेंस था ना वो लास्ट तक साथ में लेके गया था। 25 दिसंबर तक मैंने प्री और मेंस साथ तक किया, साथ में किया। लास्ट के 1 वीक में सिर्फ प्री किया था।
हम्म।
ये इसलिए क्योंकि मैंने पहले मेंस को इतना टाइम दे दिया था कि लास्ट के 3 मंथ अगर मैं प्री को 70% टाइम, लास्ट के 3 मंथ और 30% मेंस को, उससे पहले 100% टाइम मेंस को दे रहा था।
हम्म। हम्म।
और जिनका मैंने भी फर्स्ट टाइम ही पढ़ा था क्वांट रीजनिंग इंग्लिश, लेकिन जो सोचते हैं कि मुझे थोड़ा ज्यादा टाइम देना पड़ेगा वो 4 मंथ पहले स्टार्ट कर लें, लेकिन उससे पहले मैं तो कहूँगा कि मेंस ही तैयार करें या फाइव मंथ पहले ज़्यादा से ज़्यादा इकट्ठे ही लेके जाना पड़ेगा।
हम्म। क्योंकि मोस्ट ऑफ स्टूडेंट स्टूडेंट का ये प्रॉब्लम रहती है कि sir math English math reasoning तो मैनेज कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इंग्लिश में उनको बहुत बड़ा चैलेंज आता है।
जी सर, अ, मुझे भी सर इतना इंग्लिश में स्ट्रोंग नहीं थी मेरी और ना ही है। मैंने तो ऐसे ही किया था कि जो एडिटोरियल यूट्यूब पे पढ़ाते हैं उनको देखकर और खुद न्यूज़पेपर अगर हम एक डेढ़ मंथ कंटिन्यूस रीडिंग करेंगे ना, वो भी करते नहीं है सारे, एक दो दिन की फिर छोड़ देते हैं।
हाँ, लैंग्वेज के साथ थोड़ा बिहेवियर होना पड़ेगा अपन को, एक उसको इस तरीके से नहीं पढ़ सकते भी हाँ इंग्लिश है पढ़ना है पढ़ना है, तो थोड़ा इंटरेस्ट डेवलप करना ही पड़ेगा।
जी सर, हमें जी सर, उसको हम, हाँ जी, ये हमें continuously one and one and half month करना ही पड़ेगा।
चलिए,
उसके बाद ऑटोमेटिकली सर स्ट्रोंग हो जाती है और फिर हम मॉक्स में ट्राई करेंगे थोड़े ज़्यादा अटेम्प्ट करना, तो अगर मार्क्स अच्छे हैं तो वो हम स्ट्रेटजी पेपर में भी अपना सकते हैं।
वेरी गुड। ओके ओके, तो रिदम, जैसे Online Agriculture प्लेटफॉर्म था, उसने आपकी इस ऑफिसर की जर्नी तक पहुँचने का किस तरीके से हेल्प किया?
जी सर। जी सर। अ, सर जैसे अब हम देखते हैं कि एएफओ का एग्जाम थोड़ा बहुत कभी-कभी डाइवर्स भी आ जाता है और उसके लिए सर कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग की नीड है काफी, कि हमारे कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, सबसे पहले ये जरूरत है।
हाँ बिल्कुल
और उसके लिए अगर कोई अच्छा प्लेटफॉर्म इजीली अवेलेबल है, जो तो मुझे भानीराम सर का सबसे बेस्ट लगा, तो मैं इससे ही प्रॉपर अपने कंसेप्ट क्लियर करता था। सर हमें कुछ ना कुछ फैक्ट्स तो रटने पड़ेंगे ही, पर कंसेप्ट बिल्डिंग हमारा बेस है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन ही सर।
बिल्कुल, लैंग्वेज अंडरस्टैंडिंग पेपर है और हर बार एग्जाम अपने तेवर बदलता है, क्यों हर बार सेम डेट पैटर्न पे क्वेश्चन नहीं पूछे,
जी जी सर। जी, वो जिसके कंसेप्ट स्ट्रोंग रहेंगे, हाँ जी, वो जिसके कंसेप्ट स्ट्रोंग रहेंगे वही निकालेगा जल्दी से जल्दी।
वही विनर है।
और इसके अलावा जो सर डेली एमसीक्यू क्लास लेते थे, उनकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, 152 250 वीडियोस हो गई शायद अब। वो मैं डेली की एक से दो, एक या दो वीडियोस देखता था, उनके नोट्स, नोट्स भी बनाता था और उसे डेली कोई ना कोई नॉलेज अपग्रेड होती रहती थी। ये सर हेल्प करती है कि जैसे एक मार्क्स की हमें लीड चाहिए होती है ना मेंस के पेपर में, उसमें ये एमसीक्यू हेल्प करते हैं कि हमने अगर सर जैसे नए नए क्वेश्चन से लेके आते हैं तो हमें हमारी नॉलेज और बढ़ती है, तो फिर हमें उन बच्चों से लीड होगी कि हम मार्क्स ज्यादा स्कोर करें।
बिल्कुल बिल्कुल, चलिए बहुत अच्छी बात है, बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ Online Agriculture टीम की तरफ से भी आपको और आपका।
Thank you sir, thank you so much. और सर जो आपने लास्ट के एएफओ मेंस के लास्ट 15 दिन आपने और animal husbandry सर जो पढ़ाते हैं वो भी सीरीज शुरू की थी, वो भी बहुत अच्छे क्वेश्चंस थे।
चलिए भाई, thank you, आप लोगों का ऐसा प्यार बना रहे।
जी और लगातार डेढ़ दो साल से सर मैं आपकी वीडियोस देख रहा हूँ, हर एक कंसेप्ट, हर एक यूट्यूब, और अपने फ्रेंड्स को भी बताता हूँ ये सर को फॉलो करो क्योंकि ये अच्छा पढ़ाते हैं।
अच्छा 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 अच्छा, चलिए वेरी गुड।
जी हाँ जी।
चलिए रिदम, अब लास्ट में आप ये बताइए कि कुछ बच्चे जैसे प्री में फेल हो रहे हैं, कुछ बच्चे मेंस में रह जाते हैं और कुछ बच्चे इंटरव्यू में रह जाते हैं और कुछ अपने बच्चे फ्रेशर भी होंगे, उनके लिए आपका क्या सुझाव है?
जी सर। जी।
जी सर। सर जो प्री में रह जाते हैं उनको तो अपना सब्जेक्ट देखना चाहिए कि कौन सा वीक है, उस पर वर्क करें। जो मैंने थोड़ा बहुत बताया अगर उससे कुछ हेल्प मिले तो उन पॉइंट्स को वो अपना सकते हैं। मेंस में, मेंस के लिए तो यही कहूँगा कि कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग और फैक्ट्स को रटना, ये दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट है। अरुण कत्यान निमरा सुंदा को यूज कर सकते हैं और आपकी जो प्लेलिस्ट एमसीक्यू वाली वो देख सकते हैं, और टॉपिक वाइज कंसेप्ट क्लियर करें अपने। जैसे सोइल का न्यूट्रिएंट टॉपिक है उसको अच्छे से क्लियर किया, कोई क्रॉप है टोमेटो पोटैटो उनको अच्छे से क्लियर किया, प्रॉब्लमेटिक सॉइल उनको अच्छे से कंसेप्चुअल क्लैरिटी पहले लाएं और फिर वो एमसीक्यू पे जाएं। जी। और जिनका ओवरऑल रह रहा है और उनको तो मैं यही कहूँगा कि हो, हो ही जाएगा, इतना कुछ टफ भी नहीं है एक बार, अम, और थोड़ा सा अपना इम्प्रूवमेंट कर लो, इतना तो उनको नॉलेज अब आ ही गई होगी। जी।
देखिए रिदम, हमारे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो पेड कोर्स वाले थे और आप पेड कोर्स के नहीं थे, सिर्फ यूट्यूब फॉलोअर्स थे, ठीक है, और आपने कांटेक्ट भी किया कि ठीक है जी मुझे यहाँ से हेल्प मिली है।
जी सर। जी सर।
तो बच्चों के दिमाग में बहुत सारा ये भी दिमाग में रहता है कि सेल्फ स्टडी करें या कोचिंग करें।
जी।
हम इससे पहले कोई पेड स्टूडेंट का भी इंटरव्यू डाल सकते थे, लेकिन आपका ही इंटरव्यू क्यों डाल रहे हैं?
जी।
ये बहुत अच्छी बात है कि आपने अपने कॉन्फिडेंस के साथ तैयारी की है। और अब तो आपसे डिस्कस पहली बार ही मैं, जाहिर सी बात है, फेस टू फेस आप लोगों से बात कर रहा हूँ, अदरवाइज तो हम पढ़ाते हैं, आप लोग हमें सुनते हैं।
जी सर। जी।
तो एक चीज तो अप्रिशिएट करना चाहूंगा कि आपका स्वभाव बड़ा सरल है और इसे बनाए रखिए, क्योंकि सरलता ही सबसे बड़ी सुंदरता है।
जी।
तो उन स्टूडेंट को एक्चुअल में आप अपनी राय दीजिए, हम तो देते रहते हैं, है ना भाई, हम तो कोर्स के लिए भी देते हैं, कई बार ये भी मैं बोल देता हूँ कि सेल्फ स्टडी ही सफिशिएंट होती है, है ना।
हाँ जी। सर।
तो आपका उस चीज के लिए क्या मानना है भाई, हमें कोचिंग के लिए जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, हमें सेल्फ स्टडी पे ही ध्यान देना चाहिए, इस चीज को लेकर आप क्या सोचते हैं?
जी सर। अ, जैसे सर मैंने बताया कि मैंने थर्ड ईयर से स्टार्ट की थी, तो मैंने ना कॉलेज की स्टडीज को भी थोड़ा फोकस से पढ़ना शुरू कर दिया था। जैसे एग्जाम्स को मैं वन वीक पहले स्टार्ट कर देता था अच्छे से पढ़ना, कि मुझे फ्यूचर में भी हेल्प होगी एएफओ के लिए। तो मेरे बेसिक्स क्लियर होने लग पड़े थे कॉलेज में ही। और जिन जिन्होंने तो कॉलेज में बेसिक्स इतने अच्छे क्लियर नहीं है, उनको तो मैं कहूँगा कि कॉलेज कोचिंग के लिए ऑब्वियस जाना चाहिए, और वो फाइव सिक्स मंथ अच्छे से कोचिंग को दें, बाद में वो सेल्फ स्टडी की तरफ शिफ्ट हो जाए। ये नहीं कि वो बाद में भी कोचिंग की वीडियो वेट कर रहे हैं कि ये जब डालेंगे तभी हम वो टॉपिक क्लियर करेंगे, कंसेप्ट क्लियर करेंगे। हमें पेपर के जब टाइमिंग है, जिस हिसाब से पेपर आएगा उसके अकॉर्डिंग खुद का भी प्लान बनाना चाहिए कि हमारा सिलेबस तब तक खत्म हो जाए, उसके बाद रिविजन कितनी होनी है, ये चीजें हैं। और रिवीजन का मैं ये ऐड करूंगा कि एटलीस्ट मैं ये मानता हूँ, मैंने तो बहुत ज्यादा रिविजन कर ली थी दो साल में, चौदह पंद्रह रिवीजन कर ली थी। तो जो एक साल में पढ़ रहा है उसको मैं यही कहूंगा कि मिनिमम फोर टू फाइव रिविजन तो करके ही जाए, क्योंकि फिर कोई बेसिक क्वेश्चन गलत नहीं होगा। जी। और अंडरस्टैंडिंग अगर एमसीक्यू लगाए होंगे आपके तो फिर जो एडिशनल लीड है वो भी ले सकते हैं।
जी सर।
बिल्कुल ठीक है। और एक लास्ट में सवाल पूछना चाहूंगा कि जैसे हमारे प्लेटफॉर्म को जो फॉलो कर रहे हैं उसमें से आप ही फॉलो कर रहे थे या कोई जानकार, और जो जानकार था वो सक्सेस मिला या नहीं मिला, मतलब या आप ही अकेले हैं जो अभी सक्सेस हुए हैं जो हमारे प्लेटफॉर्म को जानते हैं?
आ, आ, सर आपके जो प्लेटफॉर्म पे पढ़े हैं वो तो मुझे इंटरव्यू के टाइम पे मिले थे, उनका भी सिलेक्शन हुआ है। दो तीन दोस्त मिले थे मुझे, वो उधर ही बने, उनसे आपके बारे में डिस्कशन हुई थी। और अगर मेरे मेरी बात करें तो मेरे साथ तो मैं ओनली प्रिपेयर कर रहा था अपने कॉलेज से, तो इसलिए कोई था तो नहीं। हाँ, पर अगर कोई पूछता था कि कहाँ से पढ़े तो फिर मैं आपका चैनल रिकमेंड कर देता था। लेकिन अब जब सबने मेरा सिलेक्शन देख लिया है तो अब सर आपकी तरफ शिफ्ट होने लग पड़े हैं कि हाँ ये अच्छा प्लेटफॉर्म है। और वैसे भी सर टीचर की क्वालिटी एजुकेशन देख के पता चल ही जाता है कि अच्छा कौन पढ़ा रहा है सच में।
ओके, थैंक यू भाई। चलिए, आ, आपको और आपके परिवार को बहुत बहुत बधाई।
जी सर। सर एक बात और कहनी चाहूंगा करंट अफेयर के बारे में। जैसे हम पिछले दो साल से देख रहे हैं स्कीम्स पे ज्यादा फोकस कर रहे हैं वो IBPS, और इसके अलावा एमएसपी या फिर बेसिक animal husbandry डाटा या फिशरी डाटा, तो इससे ज्यादा बाहर क्वेश्चन नहीं जा रहा, लेकिन हम फ्यूचर का प्रेडिक्ट नहीं कर सकते।
हाँ जी, ठीक है।
तो मैं यही कहूंगा स्टैटिक को बहुत ज्यादा टाइम देना चाहिए, उसके बाद स्कीम्स, और उसके बाद थोड़ा अगर टाइम बचता है तो फिर करंट अफेयर। इस हिसाब से अपना टाइम एलोकेट होना चाहिए।
वैसे बहुत सारे बच्चे करंट अफेयर को हवा बना के रखते हैं और बहुत ज्यादा टाइम उसमें लगा देते हैं, बेसिक ही क्लियर नहीं कर पाते उस वजह से वो।
नहीं नहीं, यही गलती है जी। स्टैटिक पे 90% टाइम फोकस होना चाहिए, उसके बाद स्कीम्स पे, और देन अगर टाइम है तो करंट अफेयर एडिशनल कर लो। जी।
वैसे तो रिदम आपने देखा होगा मोस्ट ऑफ क्वेश्चन तो हमने जो सेशन चलाया था लास्ट के अंदर, जो उसमें मेनली स्कीम्स और डेटा रिलेटेड मोस्टली तो वहां से भी आपके कवर हो गए थे।
एमएसपी जी, इसीलिए सर मैंने आपका ही चैनल आपके एमसीक्यू के बारे में बता रहा था सबको, क्योंकि क्वेश्चन फंस जाते हैं डायरेक्ट भी और इनडायरेक्ट भी।
हाँ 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 हाँ। हाँ
जैसे सर बताते थे कि साउथ की वैरायटीज जो है पॉली एम्ब्रियोनी मैंगो की और चौसा जैसे, वो मुझे एकदम से, जैसे हम वीडियो सुनते हैं ना सर, ऑटोमेटिकली हमारे ब्रेन में वो आवाज जाती रहती है, वो सेम अगर क्वेश्चन रिपीट हो, फिर वो एग्जाम के टाइम एकदम से याद आ जाता है कि ऐसा सर ने बोला था, फिर वो कॉन्फिडेंट के साथ कॉन्फिडेंस के साथ हम टिक कर सकते हैं आंसर।
हाँ बिल्कुल।
जी। और सर जो फिफ्टी फिफ्टी वाले डाउट होते हैं क्वेश्चन, उनको भी अटेम्प्ट करना चाहिए, क्योंकि फिर ही थोड़ी लीड आएगी, उनको अटेम्प्ट जरूर करना चाहिए।
चलिए, ओके, हाँ जी, बिल्कुल रिस्क तो लेना पड़ेगा।
जी सर।
वो मुझे एक वेब सीरीज का डायलॉग याद आ गया।
और खुद पे कॉन्फिडेंस लास्ट के टाइम, जैसे आप कहते थे सर कि लास्ट के टाइम खुद पे विश्वास होना बहुत जरूरी है पूरी तैयारी के बाद, क्योंकि हम देखते हैं इतने लोग पेपर देने आए हैं, कभी कभी लोग घबरा जाते हैं इतने लोगों को देख के ही, पर खुद पे जब बिलीव है तब भी है कि आप क्लियर कर पाओ, वो भी बहुत जरूरी है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल
पर हाँ, पहले वैसे उस टाइप की प्रेपरेशन भी करो।
बिल्कुल।
जी sir, thank you so much.
हमारे कई Students ऐसे भी थे जिन्होंने 36 सिक्स अटेम्प्ट किए थे, हालाँकि उन्होंने एग्जाम क्वालिफाई किया 34, 35 विद 100% एक्यूरेसी, लेकिन वो आप जैसे बता रहे हैं रिस्क नहीं लिया उन्होंने, 50% वाले अटेम्प्ट उन्होंने नहीं किए कि सर नहीं हम लोग श्योरिटी पे गए, तो कहीं रिस्क लेना भी जरूरी होता है।
Risk लेना
चलिए okay Rhythm, thank you.
sir, ये हाँ जी, थैंक यू सो मच और धन्यवाद सर आपका <laughs> बहुत बहुत टाइम देने के लिए अपना। Thank you sir.
Hello students, welcome in online agriculture e platform. Online agriculture आपके लिए लेकर आया है बैंक एएफओ का ऑफिसर गारंटेड बैच। देखिए भाई, बैच का नाम ही ऑफिसर गारंटेड बैच है, यानी Online Agriculture परिवार 2025 को आपको बैंक agriculture फील्ड ऑफिसर बनाने की पूर्णतः गारंटी लेता है। देखिए स्टूडेंट्स, जो हमारा बैच स्टार्ट होने जा रहा है, पहले तो आपको बता दूँ कि 15 अप्रैल से बैच स्टार्ट होने जा रहे हैं, जिसमें ऑफलाइन बैच भी स्टार्ट होने जा रहे हैं, ऑनलाइन बैच भी स्टार्ट होने जा रहे हैं। दो फॉर्मेट में आपके बैच चलेंगे, एक तो चलेगा pre plus mains plus interview, दूसरा बैच आपका चलेगा मेंस प्लस इंटरव्यू, यानी दो तरह के बैच है वो आपके चलेंगे। और बैच होगा वो बायलिंगुअल होगा, है ना, इंग्लिश वालों के लिए भी फुल्ली कंफर्ट होगा और हिंदी वालों के लिए भी बड़ा आरामदायक बैच होगा, ऑफिसर बनाने वाला होगा। और ये बैच आपका स्टार्ट होने जा रहा है 15 अप्रैल, ऑनलाइन भी 15 अप्रैल और ऑफलाइन भी 15 अप्रैल से ही स्टार्ट होने जा रहा है। अब अपने इस सेशन में बात करेंगे कि आप लोगों के लिए इस बैच में क्या स्पेशल रहेगा, ताकि हम ये आपको बता सकें भी इतने कॉन्फिडेंस के साथ कैसे बोल रहे हैं कि आपको 2025 के अंदर ऑफिसर बनाएँगे ही बनाएँगे। तो देखिए हम आपको इसमें क्या ऑफर करने वाले हैं, इसके अलावा और इसमें बहुत शानदार ऑफर्स भी आप लोगों के लिए रहने वाले हैं, खासकर उन स्टूडेंट्स के लिए जो पहले प्री क्वालिफाई कर चुके हैं, मेंस में रह चुके हैं या मेंस क्वालिफाई कर चुके हैं, इंटरव्यू में रह चुके हैं, उनके लिए तो स्पेशल ऑफर है वो यहाँ पर रहेंगे ही रहेंगे। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले तो हम आपको ये बता दें कि इस बैच में हम आपको ऑफर क्या-क्या कर रहे हैं, यानी कहने का मतलब क्या-क्या सुविधाएँ दे रहे हैं। कंप्लीट सिलेबस के अनुसार आपको लाइव क्लासेस दी जाएगी। जो लाइव क्लासेस होगी वो रिकॉर्डेड फॉर्म में भी सेव रहेगी, आप उसे मल्टी टाइम एक्सेस कर सकते हैं और एक साल के लिए आपका सब्सक्रिप्शन रहेगा, यानी टिल आपके एग्जाम प्लस इंटरव्यू तक आपके पास इसका सब्सक्रिप्शन है वो रहेगा। कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपको बताएँगे कि हमारी कौन-कौन सी बुक्स है, पूरे सिलेबस के अनुसार ही बुक्स है, वो सारी की सारी बुक्स बाय पोस्ट आपके एड्रेस पर भिजवाई जाएगी। पीडीएफ नोट्स एप्लीकेशन पे रहेंगे ही रहेंगे। इसके अलावा आपको 50 प्लस मॉक टेस्ट है वो प्रोवाइड करवाए जाएँगे। इसके अलावा लास्ट के एक महीने में पर डे आपको क्या है प्रैक्टिस सेट है वो दिए जाएँगे, वो इससे एक्स्ट्रा होंगे।
वो हम उसको प्रैक्टिस में काउंट करते हैं, ठीक है। ये तो आपके सिलेबस के दौरान है 50 plus full length mock test, और उसके अलावा 100 प्लस सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी होंगे, और जो लास्ट टाइम के एक महीने में होंगे हर दिन के प्रैक्टिस, वो इनके अलावा एक्स्ट्रा रहेंगे, और उनके वीडियो सॉल्यूशंस भी रहेंगे, वीडियो सॉल्यूशंस भी आपको दिए जाएंगे। इसके अलावा हम बात करें एक हमारा फ्री एमसीक्यू का जो महासंग्राम बैच है, मतलब एक एमसीक्यू का महासंग्राम बैच है, वो इसके साथ बिल्कुल फ्री मिलेगा, जो 2000 का अकेला बैच है और सबसे बेहतरीन बैच है, वो इसके साथ बिल्कुल फ्री आपको मिलने वाला है। इसके अलावा स्पेशल डाउट सेशन तो रहते ही रहते हैं। ये था हमारा ऑनलाइन का। अब हम बात करें ऑफलाइन में हम आपको क्या ऑफर करने वाले हैं। देखो ऑफलाइन में थ्री प्लस थ्री आवर्स की, सॉरी थ्री प्लस थ्री क्लासेज है पर डे की चलेगी, यानी तीन क्लासेज आपकी प्री की और तीन क्लासेज है वो मेंस की पर डे की चलेगी ही चलेगी। कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपको दिया ही जाएगा, और यहां पर कोचिंग, लाइब्रेरी और हॉस्टल की कंप्लीट फैसिलिटी रहेगी, और हर सैटरडे को आपका मॉक टेस्ट रहेगा ही रहेगा, जिसका रिजल्ट जो है वो मंडे को अनाउंस किया ही जाएगा, और उसके साथ उसका सॉल्यूशन भी करवाया जाएगा। और टेस्ट के बाद हर सैटरडे को आपकी इंटरव्यू क्लासेस रहेगी और उसमें आपको इंटरव्यू की प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी, ताकि अंतिम समय में जाके हम इंटरव्यू पे फोकस न करें, क्योंकि कम समय में फिर थोड़ा प्रिपरेशन करना मुश्किल हो जाता है। तो इंटरव्यू को तो हम आपको क्या है इस कोर्स के साथ ही एक्सपर्ट कर देंगे, लास्ट में तो प्रैक्टिस होगी होगी, लेकिन आपको पूरे साल है वो इंटरव्यू की क्लासेस है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी, लेकिन हर सैटरडे। नेक्स्ट हम बात करें बैच का ड्यूरेशन क्या होगा। बैच का ड्यूरेशन टिल एग्जाम डेट तक होगा, है ना, अभी एग्जाम तक प्री का, मेंस का प्लस इंटरव्यू का स्पेशल डाउट सेशन आपके टेस्ट के दिन रहते ही रहते हैं। बाकी ऑफलाइन क्लास में तो भाई देखो टीचर के साथ आप इंटरेक्ट करते ही करते हो, तो वहां तो डाउट सेशन समझ लो हर दिन के होते ही होते हैं। अब हम सबसे पहले तो ये बात कर लेते हैं कि फीस क्या रहने वाली है और इन पे स्पेशल ऑफर क्या रहने वाले है। ऑफर की कैटेगरी भी अलग-अलग है भाई। देखो सबसे पहले मैं ऑफलाइन की बात करूं, अगर ऑफलाइन में प्री प्लस मेंस हर बैच के साथ इंटरव्यू ऐड है, है ना, इंटरव्यू का कोई अलग से चार्जेस नहीं है, इंटरव्यू फ्री रहेगा इसके साथ। Pre plus mains plus interview की जो ऑफलाइन की फीस है वो बीस हजार रुपए है। इस पे ऑफर्स है, उनकी बात करेंगे। और अगर कोई स्टूडेंट सिर्फ और सिर्फ मेंस की प्रिपरेशन करता है तो उसकी फीस है वो सोलह हजार रुपए है। ये ऑफलाइन फीस है। ऑनलाइन में जाएं तो pre plus mains plus interview की फीस आपकी पंद्रह हजार रुपए है और मेंस की फीस की बात करें तो बारह हजार रुपए है। अब हम बात कर लेते हैं इसमें ऑफर क्या है, है ना, अपने काम की बात तो यही है। सबसे पहला एक ऑफर तो ये है कि एमसीक्यू का महासंग्राम बैच बिल्कुल फ्री है, एक ऑफर तो ये हो गया। दूसरा ऑफर है जिन स्टूडेंट्स ने पिछले दो बार में, है ना, चाहे पेपर उन्होंने 2023 में दिया है या 2022 में दिया है, अगर प्री क्वालिफाई किया है इन दोनों साल में एक बार भी अगर प्री क्वालिफाई किया है तो उनको 40% का ऑफ मिलेगा। अब ये ऑफ मिलेगा कैसे, इसका भी मैं आपको पैटर्न बता दूंगा।
और जिन स्टूडेंट्स ने मेंस क्वालिफाई किया लेकिन इंटरव्यू में रह गए तो उनके लिए 50% ऑफ रहेगा। जिन्होंने मेंस क्वालिफाई किया है लेकिन इंटरव्यू में रह गए उनके लिए 50% ऑफ रहेगा। और जो बिल्कुल नए स्टूडेंट है, फ्रेशर स्टूडेंट्स है, उनके लिए इन सभी फीस में चाहे ऑनलाइन है चाहे ऑफलाइन है 20% ऑफ रहेगा। अब देखो भाई, जो बिल्कुल फ्रेशर स्टूडेंट है वो 20% का बेनिफिट लेने के लिए AFO 20 कूपन कोड का इस्तेमाल करेंगे। AFO 20 कूपन कोड का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। ये तो फ्रेशर स्टूडेंट्स के लिए है। अब बात आती है इन स्टूडेंट्स के लिए 40% और 50% ऑफलाइन में तो सीधा सीधा यहाँ पे जब फीस जमा करवाएंगे तब हो जाएगा, लेकिन ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए कैसे ऑफ होगा? कूपन कोड दे देंगे तो हर कोई लगा लेगा भाई। इसलिए आपको ये नंबर प्रोवाइड करवाए गए हैं, इस पे आप अपनी डिटेल भेजेंगे भी ये मेरा प्री क्वालिफाई था या मेरा मेंस क्वालिफाई था, मैं इसमें रह गया था, ठीक है। तो ये आपको प्रोसेस बताएंगे और उसके थ्रू आपको क्या है बैच है वो इनरोल करना है। ये आपको प्रूफ देना पड़ेगा, प्रूफ नहीं दोगे तो हमें कैसे पता लगेगा कि आपने प्री क्वालिफाई किया है या मेंस क्वालिफाई किया है। अब अपने बात करते हैं इसमें हम स्टडी मटेरियल क्या प्रोवाइड करवाने वाले हैं और साथ में क्या स्ट्रेटजी रखने वाले हैं।
देखिए स्टूडेंट्स, हम लोग डिस्कस करेंगे कि हिंदी माध्यम के अंदर जो IBPS AFO का कंप्लीट स्टडी मटेरियल है उसमें क्या-क्या चीजें आपको मिलने वाली हैं। तो देखिए, सबसे पहले कौन-कौन सी बुक्स आपको मिलेगी उनके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। चलिए, सबसे पहले तो हमारे जो मेन सब्जेक्ट है यानी कि Soil Science, मृदा विज्ञान है या सस्य विज्ञान agronomy है या उद्यान विज्ञान की बुक है, तो ये एक कंप्लीट बुक आपका रहेगा जो agriculture सक्सेस के नाम से ये आपको मिलेगा। इसके अलावा जो आपका आनुवंशिकी और पादप प्रजनन का जो बुक है यानी कि प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिका, वो आपको बिल्कुल हिंदी माध्यम के अंदर मिलेगा। कृषि अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स का बुक आपको बिल्कुल प्योर हिंदी मीडियम के अंदर मिलेगा। कृषि वानिकी एग्रो फॉरेस्ट्री का बुक आपको मिलेगा। पादपकारी की है, इसके साथ साथ आपका agriculture करंट अफेयर का बुकलेट भी आपको मिलने वाला है, ठीक है। और उसके अलावा कीट विज्ञान है, पादप रोग विज्ञान, सूत्रकृमि विज्ञान, जो आपका पूरा प्लांट प्रोटेक्शन आ जाता है जिसमें पौध संरक्षण, उसका कंप्लीट पैकेज आपको मिलेगा। और इस बुक के अंदर आपके जो एलाइड साइंसेज है यानी कि इसके अंदर जैसे एपीकल्चर है, सेरीकल्चर है या लेक कल्चर है, ये भी आपके इसी के अंदर इंक्लूडेड है। इसके साथ साथ आपको कृषि प्रसार शिक्षा का बुकलेट है और agriculture इंजीनियरिंग यानी कि कृषि अभियांत्रिकी, इसका भी बुकलेट रहेगा। पशुपालन एवं दुग्ध विज्ञान का बुकलेट, और इसके साथ साथ आजकल ट्रेंड चल रहा है बायोकेमिस्ट्री और बायोटेक्नोलॉजी का, तो जैव प्रौद्योगिकी से रिलेटेड जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे तो ये बुक भी हम लोगों ने रेडी किया है आप लोगों के लिए। तो ये कंप्लीट पैकेज आपको इसके अंदर मिलने वाला है, तो आपको किसी भी अनदर सोर्स को पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी इस बैच को परचेज करने के बाद।
इसके साथ साथ हम लोग देख लेते हैं कि इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स को क्या क्या मिलने वाला है। तो ये सारा का सारा इंग्लिश मीडियम के लिए रहेगा जो स्टडी मटेरियल है। इसका पहला बुक तो है आपका agronomy सक्सेस। कौन सा? agronomy सक्सेस, यानी कि जो कंप्लीट agronomy है, चाहे इसमें क्रॉप प्रोडक्शन हो, चाहे इसके अलावा अगर हम लोग बात करें जो आपका बेसिक agronomy हो, कंप्लीट का कंप्लीट कवर किया जाएगा। इसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं रहेगी। इसके साथ साथ अगर हम लोग बात करें और कौन कौन सी बुक्स इसके अंदर ऐड की गई है आपके पैकेज के अंदर, तो horticulture का horticulture सक्सेस बुकलेट है, ये आपको मिलेगा, और animal husbandry का बुकलेट आपको मिलेगा, Soil Science की भी अलग बुकलेट आपको मिलेगी, बायोटेक्नोलॉजी की भी बुकलेट आपको इसमें मिलेगी, एग्रो फॉरेस्ट्री का बुकलेट भी आपको इसमें मिलने वाला है, agriculture extension education का जो बुक है ये भी रहेगा, एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स है, इसके साथ साथ प्लांट फिजियोलॉजी है, और एंटोमोलॉजी, पैथोलॉजी और निमेटोलॉजी का बुक भी आपको मिलेगा, और इसके साथ साथ जेनेटिक और प्लांट ब्रीडिंग का बुक भी आपको रहेगा, और agriculture इंजीनियरिंग है, और अलाइड साइंस है जिसमें एपीकल्चर है, सेरीकल्चर है, लैक कल्चर है, और मशरूम का जो हम लोग कल्टीवेशन करते हैं, ये कंप्लीट का कंप्लीट आपका अलग से बुकलेट रहेगा। ठीक है, तो ये बुक्स आपको स्टूडेंट्स मिलने वाली है। ये इंग्लिश मीडियम के लिए कौन कौन सी मिलेगी, हिंदी मीडियम के लिए कौन कौन सी मिलेगी, सारी की सारी चीजें हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस कर ली है। तो इसके साथ साथ हम लोग अगर बात करें तो प्रीलिम्स का जो बुकलेट है आपका वो भी आपको मिलने वाला है। प्रीलिम्स के अंदर जैसे आपका रीजनिंग की बुकलेट्स है, मैथमेटिक्स की बुकलेट है, इसके साथ साथ आपको इंग्लिश की भी कंप्लीट तीनों के सब्जेक्ट्स की आपको बुकलेट मिलेगी। इसके अलावा डेली बेसिस के ऊपर आपको चेकलिस्ट आपके ग्रुप के अंदर भेजी जाएगी, डेली बेसिस टारगेट, उसको आपको क्या करना होगा, सॉल्व करना होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये आपका कंप्लीट और शानदार पैकेज जो है वो आपका रहने वाला है। और अब की बार Online Agriculture जो है वो आपके लिए इसीलिए ऑफिसर गारंटेड बैच लेकर के आया है कि आप लोगों को इस बार 2025 के अंदर ऑफिसर बनाना ही बनाना है। इसके अंदर गारंटेड मीन्स क्या है कि आपकी अगर कोई स्टूडेंट्स यानी कि बैच के अंदर क्वालिफाई नहीं करता है, जो ऑफलाइन स्टूडेंट्स हैं उनकी बात करते हैं, तो जो नहीं क्वालिफाई करेंगे तो उनका 50% फीस जो है वो उनको रिफंड कर दिया जाएगा। 50% ओनली ऑफलाइन स्टूडेंट्स की हम लोग बात कर रहे हैं। ठीक है, तो जो लोग यहाँ ऑफलाइन प्रिपरेशन के लिए आ रहे हैं तो उसके लिए ये बिल्कुल गारंटी रहने वाली है कि उनको ऑफिसर बना करके ही भेजा जाएगा, क्योंकि वो हमारी मॉनिटरिंग के अंदर काम करेंगे और हमारी देखरेख के अंदर उनका इवेल्युएशन होगा, हर एक चीज उनकी डे बाय डे मॉनिटर की जाएगी, और अगर उनका किसी कारणवश या सिलेक्शन नहीं होता है तो उनकी 50% फीस रिफंड की जाएगी। ये ऑनलाइन के लिए नहीं है क्योंकि ऑनलाइन स्टूडेंट्स की हम लोग मॉनिटरिंग इवेल्युएशन नहीं कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये शानदार पैकेज आप लोग इनरोल कीजिए और अपने ऑफिसर बनने का सपना ऑफिसर गारंटेड बैच के साथ साकार कीजिए। Okay, thank you students.